गोरथा की रहने वाली 11 वर्षीय कुमारी चांदनी पाथोड़े 15 अक्टूबर 2021 को सुबह करीब 10 बजे भैंस चराने के दौरान गोंदिया जिले के अमगांव तालुका के जवारी गोरथा गांव के पास पुजारी टोला से बहने वाली मुख्य नहर में गिर गई।
दयाराम भोयर और तहसीलदार आमगांव ने लड़की को खोजने के लिए तालुका स्तर के चामू और स्थानीय धीवर समुदाय की मदद से तलाशी अभियान चलाया, लेकिन शाम तक कोई सफलता नहीं मिली। वहीं दशहरे के अवसर पर मां दुर्गा की प्रतिमा विसर्जित करने के लिए राजेगांव के कुरानी घाट पर जिला खोज और बचाव दल को तैनात किया गया है। विसर्जन इसलिए भी महत्वपूर्ण था क्योंकि इस स्थान पर कोई अप्रिय घटना नहीं होनी थी, जिसकी योजना जिला प्रशासन द्वारा भी बनाई जा रही थी। आमगांव तालुका में घटना के दूसरे दिन 16 अक्टूबर 2021 को एक जिला स्तरीय टीम को तलाशी अभियान के लिए भेजा गया था। मौके से दो किलोमीटर तक लापता चांदनी की तलाश की गई, लेकिन कोई सफलता नहीं मिली। नहर में और खोज करने पर अचानक मुझे एक साइफन मिला। साइफन कोई जानवर नहीं है, यह एक मेट्रो है। साइफन एक अंग्रेजी कालीन प्रणाली है। साइफन एक नहर के नीचे वी आकार में एक नहर के बीच में या नदियों या नालों के सामने जल निकासी के लिए बिना किसी बाधा के निर्मित जल मार्ग है। इस बीच क्षेत्र का पता लगाने के बाद शुरू में अनुमान लगाया गया था कि चांदनी का शव उसी स्थान पर फंसा हुआ था। नहर बह रही थी, इसलिए पूजा रिटोला से विसर्ग का पानी नहर में कट गया। करीब 24 घंटे की मशक्कत के बाद पानी कम हुआ और तलाशी तेज हो गई, लेकिन तब तक शाम हो चुकी थी और अगले दिन की तलाश ठप हो गई थी। तीसरे दिन 17 अक्टूबर 2021 को जिला स्तरीय खोज और बचाव दल ने सुबह से ही अपनी तलाशी अभियान शुरू कर दिया। आज साइफन के बगल में एक खोज की गई, लेकिन कोई लापता चांदनी नहीं मिली। खोजी दल के सदस्य वापस लौट आए और घटनास्थल पर लौट आए, लेकिन कोई प्रगति नहीं हुई। अंत में हम फिर से साइफन पर आए। तीसरा दिन भी समाप्त हो गया। चांदनी तीन दिन से लापता थी। वहीं दूसरी ओर इस घटना से ग्रामीणों में दहशत बढ़ती जा रही थी। आखिरकार उनका दबाव प्रशासन पर पड़ने लगा। जिला कलेक्टर नयना गुंडे घटना पर नजर रखे हुए हैं और राज्य आपदा मोचन बल को बुलाने की तैयारी कर रही है, क्योंकि साइफन नहर का एक अंडरपास था और वह रास्ता पानी से पूरी तरह अवरुद्ध था। भूमिगत साइफन में ऑक्सीजन की कमी के साथ साथ लोहे का कोण भी था, इसलिए बचाव कर्मियों को मौत का बड़ा खतरा था। जिला कलेक्टर ने राज्य आपदा मोचन बल nagpur को बुलाने की अनुमति दी और मंत्रालय ने तुरंत कार्रवाई की। अंततः घटना के चौथे दिन 18 अक्टूबर 2021 को एसडीआरएफ की टीम आमगांव तालुका के जवारी गोरथा पहुंची। मुझे पूरा विश्वास था कि अब मैं लापता चांदनी को जरूर ढूंढ लूंगा। मैं मौके पर पहुंचा। एसडीआरएफ।
की वरिष्ठ अधिकारियों से चर्चा की, लेकिन साइफन की भौगोलिक स्थिति को देखकर एसडीआरएफ के बचाव कर्मियों को उनके वरिष्ठों ने बताया कि यह सच है कि हमें तीन दिन के तलाशी अभियान के दौरान यह अनुभव हुआ था। अब क्या चौथे दिन भी बच्ची लापता, भूमिगत नहर में तलाशी अभियान एक जान गंवाने जैसा है। ग्रामीणों और राजनेताओं का दबाव, हालात पर नजर रखते हुए कलेक्टर ने पुलिस अधीक्षक Vishwa Pansare, अपर collector Rajesh Khawale, resident deputy collector Jairam Deshpande के साथ अहम बैठक की और अंततः नहर खाली करने का फैसला लिया। मिशन थोड़ा कठिन लग रहा था, लेकिन वरिष्ठों के स्वतंत्र हाथ और मौके पर क्या करना है यह तय करने की स्वतंत्रता ने उनके आत्मविश्वास को बढ़ाया। नहर के दोनों ओर पानी को मोड़ने के लिए मिट्टी के बांध बनाए गए थे। इसके बाद साइफन के दोनों किनारों पर 10 से 15 मोटर पंप लगाए गए और नहर के पानी को पंप कर भूमिगत नहर को खाली कर दिया गया। इसमें करीब पाँच से छह घंटे का समय लगा। साइफन कुछ हद तक खाली होने के बाद एसडीआरएफ nagpur और जिला खोज और बचाव दल के सदस्यों ने बचाया और चांदनी का शव पाया, लेकिन साइफन बचाव अभियान सबसे कठिन और खतरनाक था। पुलिस निरीक्षक बादल विश्वास, राज्य आपदा प्रतिक्रिया बल nagpur ने अपने अनुभव से कहा, इस घटना से ग्रामीण आक्रोशित हो गए, लेकिन उन्होंने उस समय प्रशासन की भी मदद की, चाहे वह नहर में मिट्टी का बांध हो या पानी पंप करने के लिए मोटर पंप। उधर पुलिस और राजस्व प्रशासन ने ग्रामीणों के गली में रोको आंदोलन को शांत कराया। पुलिस अधीक्षक के मार्गदर्शन में अनुमंडल पुलिस अधिकारियों और थानेदार ने कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए कड़ी मेहनत की। सिंचाई विभाग के कार्यपालक अभियंता और उनकी टीम ने नहर का पानी रोककर साइफन खाली करने का प्रयास किया। बचाव कार्य में विद्युत विभाग ने भी अहम भूमिका निभाई। राजस्व प्रशासन से लेकर जिला स्तर के वरिष्ठ अधिकारियों ने यह सफलता हासिल की। INBCN NEWS से अभिषेक भटनागर की रिपोर्ट।